जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10 जनवरी और 11 जनवरी 2021 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, कौन सा योग बनेगा और उसका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होगा, जानेंगे आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में। शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, प्रेम जीवन, दाम्पत्य जीवन, आपकी करियर, आपकी नौकरी, आपकी दुकान, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे। बस आगे बढ़ने से पहले छोटा सा निवेदन है कि सबसे पहले तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर यदि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों की तिथि नक्षत्र योग के बारे में बात कर लेते हैं। 10 जनवरी का दिन, ये कृष्ण पक्ष की द्वादशी तिथि है और इस दिन अनुराधा नक्षत्र रहेगा सुबह दस बजकर पचास मिनट तक। उसके बाद ज्येष्ठ नक्षत्र शुरू हो जाएगा। गण नाम का योग बनेगा सुबह बारह बजे तक। उसके बाद वृद्धि नाम का योग बनेगा। इस दिन चंद्रमा वृश्चिक राशि में है और सूर्य धनु राशि पूर्व साड़ा नक्षत्र से निकलकर उत्तर साड़ा नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से बारह बजकर पचास मिनट तक है। ग्यारह जनवरी कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि है। इस दिन भगवान शिव का व्रत किया जाता है और जिस नक्षत्र रहेगा वृद्धि नाम का योग बनेगा और ध्रुव नाम का योग बनेगा। चंद्रमा सुबह नौ बजे तक वृश्चिक राशि में रहेंगे, उसके बाद धनु राशि में चले जाएंगे और सूर्य धनु राशि उत्तर साड़ा नक्षत्र में है। अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से बारह बजकर पचास मिनट तक है। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और चंद्रमा की स्थिति वृश्चिक राशि में है, यानी कि तुला राशि के लोगों के लिए द्वितीय भाव में चंद्रमा बैठे हुए हैं दोनों ही दिनों में। तो द्वितीय भाव धन का भाव होता है, धर्म का भाव होता है। यहाँ सूर्य के साथ चंद्र की युति होगी तो ये कई तरह के परिवर्तन लेकर आएगी। 10 जनवरी का जो दिन होगा और जो 11 जनवरी का दिन है, इन दोनों ही दिनों में आपके लिए बड़ी अच्छी स्थितियां बनेंगी। अब देखिए, ये 10 जनवरी का दिन जो है ये छुट्टी का दिन है, संडे का दिन है ये। तो एक तो आपके परिवार के लिए बेहद अच्छा रहेगा। आप अपने परिवार के साथ बैठकर कुछ पुरानी यादों को ताज़ा कर सकते हैं और अपने कुछ ज़रूरी काम हैं जिनको आप निपटाने के बारे में भी सोचेंगे। बाकी अगर हम करियर के हिसाब से देखें तो 11 जनवरी का दिन रियल एस्टेट और वित्तीय लेन देन के लिए बहुत अच्छा साबित होने वाला है। या आपके बच्चे, आपकी संतान है यदि, तो उस संतान की तरफ से कोई खुशी की बात पता चल सकती है। किसी पुरस्कार वितरण समारोह में बुलाया जा सकता है जो आपको एक खुशनुमा एहसास देगा, दिन को बना देगा, आपकी उम्मीदों पर खरा उतरेगा और उसके जरिए आप खुद के सपने को साकार होता हुआ देखेंगे।
इस समय के खूबसूरत दिन और प्रेम संबंध में आपके जो जीवन में छोटी मोटी शिकायतें चल रही थी वो सभी शिकायतें दूर होती जाएंगी। बहुत अच्छा दिन आपके लिए रहेंगे। दोनों ही दिन बहुत ही बढ़िया दिन है। आपका आकर्षक और चुंबकीय व्यक्तित्व सभी के दिलों को अपनी तरफ खींचेगा और जीवन साथी के साथ प्रेम की बारिश आप महसूस कर पाएंगे। ये समय उन चंद दिनों जैसा है जब घड़ी की सुइयां बहुत धीरे धीरे हिलती हैं और आप लंबे समय तक बिस्तर में पड़े रहते हैं और इसके बाद भी खुद को तरोताज़ा महसूस करते हैं। इसमें ज़रूरत है आपका परिवार आपका साथ देगा, आपके परिवार के सदस्य आपके साथ होंगे, बड़ा अच्छा समय बीतेगा। प्रेम संबंध में है तो प्रेमी के साथ बाहर घूमने का प्रोग्राम बना सकते हैं और अपने मन को मार कर नहीं बैठेंगे, अपने मन को जिएंगे। और ये समय देखिए छोटा ही सही जो दिन है, लेकिन आपके लिए बहुत खुशनुमा समय रहेगा। आपकी बौद्धिक क्षमताएं ऊंची होंगी, जो आपके अंदर की जो कमियां हैं उनसे आपको लड़ने में सहायक साबित होंगे, अपनी कमियों को दूर कर पाएंगे अपने जीवन के। देखिए, जब नकारात्मक सोच होती है तो उस नकारात्मक सोच को आपको सकारात्मक विचारों के जरिए मारा जाता है। अपनी सकारात्मक सोच रखिए, हर समस्या अपने आप हल हो जाएगी। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप अपनों के लिए कुछ नहीं कर पाए हैं या आपसे जो चाहते थे वो आप नहीं उनको दे पाए हैं, तो ऐसा सोचने से बिल्कुल दूर रहें, वैसा बिल्कुल ना सोचें। आप अपना पूरी कोशिश करते हैं कि आप सबके लिए सब कुछ करें और आप एक ज़िंदा दिल इंसान हैं, आप ऊर्जा से भरपूर हैं, ज़िंदा दिल हैं, गर्मजोशी से भरा व्यवहार है आपका। अपने आसपास के लोगों को खुश करना आपको बखूबी आता है। तो ये जो कभी-कभी समय होता है कि आपको ऐसी सोच को लाने के लिए प्रेरित करता है, लेकिन इन सभी चीज़ों से ऊपर उठें, बस अपने काम पर ध्यान दें, अपने परिवार पर ध्यान दें। और प्रेम संबंध के मामले में तो बहुत ही अच्छे ही समय रहने वाले हैं। एक खूबसूरत मोड़ ले सकता है आपका प्रेम संबंध, क्योंकि जब फिजाओं में प्रेम घुलता है तब जो महसूस होगा वो आपके लिए अतुलनीय होगा। तो सभी चीज़ों को पीछे छोड़ें और ज़िंदगी को एंजॉय करें। जो लोग व्यापारी हैं, व्यापार करने वाले लोगों के लिए ये जो समय रहेगा ये कुछ चीज़ों को लेकर थोड़े चिंतित रह सकते हैं, जैसे कोई डील होते होते रह जाए या कहीं से एकदम से कुछ खर्चा आ जाए, तो ऐसी स्थितियां कुछ बन सकती हैं। लेकिन ऐसी चीज़ों को आपको थोड़ा ध्यान में रखना होगा, यानी परेशान होने की बजाय उनको सॉल्व करने की तरफ सोचना है, क्योंकि ये जीवन है। जीवन में कभी बहुत अच्छा समय होता है, कभी कुछ टेंशन वाला समय भी होता है। तो वो जो टेंशन वाला समय है उसको धैर्य से आपको बिताना है, उसको लड़ना है उसके साथ, तभी आप जीवन में आगे बढ़ पाते हैं।
अगर खर्च का हिसाब लगाना चाहते हैं तो फुर्सत का कुछ समय निकालिए, खर्च का हिसाब लगाइए, गैर ज़रूरी खरीदारी करना बंद कीजिए, या फिर आप किसी सलाहकार से सलाह भी ले सकते हैं किस तरह से आप खुद अपने खर्चे को मैनेज कर सकते हैं। तो इन सभी चीज़ों पर ध्यान दें। अगर आपका किसी विरोधियों के साथ झगड़ा चल रहा था तो ध्यान रखें, अपने कौशल से उन्हें हराने की पूरी कोशिश आप करें। अपना सारा काम ध्यान से पूरा करें, अपना सारा काम ध्यान से करें। आप विरोधियों को खुद पर हावी बिल्कुल ना होने दें। आप उनसे आगे निकलेंगे और निकल कर रहेंगे, क्योंकि समय चुपचाप बैठने का नहीं होता है, समय कुछ करने का होता है। जब आप कुछ करेंगे तभी तो आगे बढ़ेंगे। चुपचाप बैठकर खाली योजना बनाएंगे तो जीवन में आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। इसलिए कामों पर ध्यान दें, परेशानियों से घबराएं नहीं, परेशानियों का डटकर सामना करें। मूड बहुत अच्छा रहेगा हर तरह से। जो डेली इनकम वाले लोग हैं उनके लिए भी देखिए समय बहुत अनुकूल है। ग्रह नक्षत्र आपके साथ हैं, कोई ऐसा दोष नहीं है जो इन दो दिनों में आपके लिए लग रहा है। चंद्र और सूर्य की युति है, तो कुछ स्वास्थ्य के प्रति थोड़ी बहुत सावधानियां ज़रूर रखनी है। बाकी कामकाज के लिहाज से, पारिवारिक जीवन के लिहाज से तो ये समय बहुत अनुकूल है। स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां देखने को मिल सकती हैं। आप कुछ छोटी मोटी बीमारियां भी हैं जो उनको भी आप सही समय पर उनका ट्रीटमेंट लेंगे तो अच्छा रहेगा, वरना यही छोटी बीमारियां बड़ी बन जाती हैं। इसीलिए कोई भी परेशानी है सबसे पहले उस परेशानी का निवारण करें, डॉक्टर के पास जाएं, परामर्श लें और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। योग को ज़्यादा महत्व दें, व्यायाम को महत्व दें और पौष्टिक खाना उसको महत्व दें। अपने आप बीमारियां दूर होती चली जाएंगी। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके। धन्यवाद।